नमश्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का Tech Dreams के एक और नए अपिसोड में So guys अभी कुछी डेस पहले की बात है आप में सही किसी ने मेरे से आकर पूछा था कि अगर हमको used market में जाकर एक card buy करना हुआ आज की डेट में करता हूँ तो आज के इस वीडियो में लोग बात करेंगे RX 580 के बारे में जानेंगे अगर आप 2019 में इस card को buy करते हैं तो अब क्या performance expect कर सकते हैं और क्या इसको बाय करना आज की डिट में worthy activity PC विजिट कीजे techdreams.co.in और चूज कीजे हमारे pre-built machines में से या फिर customizations और कुछ changes के लिए आप हमें email भी drop कर सकते हैं link in the description down below अब गाइस डीटेल में जाने से पहले एक simple बात मैं आपको बिल्कुल starting में ही clear कर जता हूँ कि इस card को buy करने का जो benefit है वो तब है जब आप इसे use condition में buy करें और एक trusted source से buy करें यहां तक कि अगर आप मेरे से पूछें कि क्या मुझे एक नया RX 580 बाय करना चाहिए आज की डिट में तो मेरा यहां पर दी जाती है इस वीडियो के लिए जो card में यूज करने वाला हूँ वो एक 8GB variant है इस card को मैं नए architecture में बेस तो नहीं करूँगा 2017 के first quarter में इस card को launch किया गया था और अगर आप एक अच्छा 500W का power supply unit यूज करते हैं अपने PC build में तो आप बिना किसी परिशानी के इस card को use कर सकते हैं यहां पर जो variant में यूज करने वाला हूँ असूस का strics edition है और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि असूस के strics edition में आने वाले जो भी cards होते हैं वो काफी premium quality आपको offer करते हैं और साथ ही साथ अच्छा performance भी offer करते हैं लेकिन इतने pros होने के साथ साथ एक कौन जो असूस के strics editions में आता है वो होता है इनका price जो की normal variant से काफी जादा हर बार रहता है तो इस वाज़ा से जादा लोग जो हैं strics की तरफ जाते नहीं है बट अगर आप कोई भी RX 580 यूज़ करते हैं तो आप इसी level की जो performance आप expect कर सकते हैं almost इसी level की जादा से जादा चार से पांच fps का difference at max आप देख सकते हैं तो आई जल्दी से test कर लेते हैं कुछ gaming titles को और उसके बाद बात करते हैं final verdict की लेकिन पहले आपको बता दो मेरे test bench के बारे में तो यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ Ryzen 5 3600 processor और साथी मैं RAM की बात करें तो 32 GB Corsair Vengeance Pro RGB memory मैं हाँ पर यूज़ करने वाला हूँ जो कि clock day 3200 MHz पर और साथ जितने भी games हैं वो सभी मेरे SSD में स्टूड है झाल में काश्या गर हूँ लाँ रग्ड़ यवाँ कर दो कि अएर यवाँफ लाँ ऴ लाँ संवाई । काशं थैसारे काश्व लाँ लाँ में में वैजक मBlसं लाँक近市 टता यॉयरा यूवार्ट कर यूदू झाल JellyD काश़्वार्त ख़मील झाल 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 झाल